हाँ जी बच्चों, आज हम time and work और वीडियो के फोर्थ पार्ट पे आ गए हैं और टाइप 12 में हम अल्टरनेट डेज बेसिस पे अगर कोई काम करें तो काम को कंप्लीट होने में कितना टाइम लगेगा, कुछ इस तरीके के क्वेश्चंस को हम फेस करेंगे। अब आपके मन में एक डाउट आया होगा कि ये अल्टरनेट बेसिस है क्या। बच्चे एक एग्जांपल से क्लियर करते हैं इसको। मान लीजिए दो लेबर हैं, एक ए और एक बी, और काम में पहले दिन ए आया और एक दिन पूरा इसने अकेले ही काम किया है और नेक्स्ट डे ए रेस्ट पे चला गया और ए की जगह पर अब नेक्स्ट डे बी काम करेगा। Then उससे नेक्स्ट डे अब बी रेस्ट पे चला जाएगा, फिर ए काम पर आ जाएगा। तो एक एक करके बारी बारी से दोनों काम करेंगे। इसको बोलते हैं अल्टरनेट डेज बेसिस पे काम करना। तो आज हम टाइप 12 में कुछ इस तरीके के क्वेश्चंस ही डिस्कस करेंगे जिसमें अल्टरनेट डेज बेसिस पे काम करेंगे। बच्चे अल्टरनेट डेज बेसिस पे इस तरीके के चीजों को अच्छे से और क्लियर करने के लिए आपको पहले कुछ बातों का ध्यान रखना होगा, उसको आप पहले समझ लीजिए। सबसे पहले ये हमेशा ध्यान रखना टाइप 12 जैसे क्वेश्चंस को डिस्कस करने के लिए कि जो काम को स्टार्ट करेगा, लास्ट में अगर कोई काम बच गया तो काम को उसी से करवाया जाएगा। ये मेरी कुछ बातें हैं जिसको मैं अभी एग्जाम्पल से और क्लियर करूंगा, फिलहाल अभी आप सुन लीजिए बस कि जो काम को स्टार्ट करेगा, ए ने पहले दिन स्टार्ट लिया, तो जो अगर काम लास्ट में कुछ बच गया तो फिर उसको ए को ऑफर करेंगे करने के लिए। अगर मान लीजिए ए ने स्टार्ट नहीं किया होता और यही बी ने स्टार्ट किया होता फर्स्ट डे, तो अगर काम लास्ट में जो भी बच जाता उसको फिर बी के लिए हम ऑफर करते करने के लिए। तो एक पॉइंट इस चीज का ध्यान रखना इस टाइप को आपको करने के लिए कि अगर लास्ट में कोई भी काम बचता है तो उसको सबसे पहले करने के लिए ऑफर उसको दिया जाएगा जिसने काम को स्टार्ट किया था। दूसरी पॉइंट, दूसरा पॉइंट है और दूसरी बात पे आपको जाना है कि आपको यह देखना है इसके अंदर कि एक राउंड कंप्लीट होने में कितना टाइम लगा और उस राउंड में कितना वर्क हुआ। अब आप सोच रहे होंगे कि सर ये राउंड क्या है। बच्चे आपके क्वेश्चंस में जितने भी लोग इन्वॉल्व होंगे, चाहे वो ए बी हो या फिर ए बी सी हो, जब उन जब भी जब उन सभी की इन्वॉल्वमेंट हो जाएगी आपके क्वेश्चन पे, जब वो सारे के सारे काम पर एटलीस्ट एक बार तो आ जाएंगे, तो समझ जाइए कि एक राउंड कंप्लीट हो गया है।
और फिर आपको कैलकुलेट करना होगा कि इस एक राउंड में कितना वर्क हुआ और कितना टाइम लगा। कुछ एग्जाम्पल से समझते हैं इसको। मान लीजिए फर्स्ट डे ए आता है और नेक्स्ट डे बी आता है, तो एक राउंड कितने दिन में जाके कंप्लीट हुआ? दो दिन में, क्योंकि दो दिन में दोनों पार्टनर की इन्वॉल्वमेंट हुई है काम पे। मान लीजिए तीन पार्टनर है ए बी सी, और जो सी है वो ए और बी काम को स्टार्ट करते हैं और सी थर्ड डे ज्वाइन करता है, सी थर्ड डे ही आता है। तो पहले दिन कौन आएगा, ए और बी? क्या राउंड कंप्लीट हुआ? नहीं, क्योंकि अभी तक सी इस पे नहीं इन्वॉल्व हुआ है। नेक्स्ट डे कौन आया? ए और बी ही आएंगे, क्योंकि थर्ड डे से ही ज्वाइन करता है। तो क्या आप दो दिन में राउंड कंप्लीट हुआ? नहीं, अभी दो दिन में भी राउंड कंप्लीट नहीं हुआ है, क्योंकि अभी सारे पार्टनरों की इन्वॉल्वमेंट नहीं हुई है। थर्ड डे ए बी के साथ साथ में सी भी आ गया, तो मतलब कि तीसरे दिन सारे पार्टनर के इन्वॉल्वमेंट हो चुके हैं। तो आप इसका मतलब ये समझाएगा, समझ जाएगा कि एक राउंड पूरा कंप्लीट होने में तीन दिन का समय लगा है। तो अभी अगर आप पांच परसेंट दो परसेंट पे मेरी बातों को समझ पा रहे हैं या एक परसेंट समझ पा रहे हैं, तो वो एग्जाम्पल से भी मैं क्वेश्चन को करवाऊंगा तो उसमें आपको बहुत अच्छी तरीके से एक एक चीज क्लियर होने वाली है। ये बात समझ में आ गई आपको? तो यहां पर मैंने दो पॉइंट पे आपको कहा कि फोकस रखना है, आपको ध्यान लगाना है। फर्स्ट, जो काम को स्टार्ट करेगा, अगर कोई काम बच गया तो पहले ऑफर उसी को करेंगे। एंड सेकंड पॉइंट कि आपको यह देखना होगा कि एक राउंड कंप्लीट होने में कितना समय लगा और उस काम में और उस समय में कितना काम आप कर पाए। इन दो पॉइंट का ध्यान रखते हुए आप इन क्वेश्चनों को बहुत इजीली आप सॉल्व कर पाएंगे और इसमें कंफर्टेबल आपके लिए रहेगा कि आप एलसीएम मेथड को यूज करें। कैसे, एक एग्जांपल लेते हैं और आइए क्वेश्चंस को हम करते हैं। क्वेश्चंस आपके सामने डिस्प्ले पे है, देखिए क्या है। A can complete a work in 10 days and B can complete the same work in 15 days. If they work on alternate day and A start the work, then in how many days they will finish the work? बच्चे क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये है कि ए किसी काम को अकेला 10 दिन में कंप्लीट कर सकता है और बी उसी काम को अकेला, अगर बी से करवाया जाए तो बी उस काम को अकेला 15 डेज में कर सकता है। अगर ए के, अगर ए से अकेला वो काम करवाऊं तो 10 दिन में होगा और बी से वही काम करवा दो पूरा का पूरा तो वो 15 दिन में कर सकता है। लेकिन मैंने काम करवाया कैसे? मैंने काम ऐसे करवाया कि मैंने ए से स्टार्ट करवा दिया और नेक्स्ट डे फिर बी आएगा, फिर ए आएगा, फिर बी आएगा, ऐसा क्वेश्चन में मेंशन है। तो इस काम को कंप्लीट होने में इस तरीके से कितना टाइम लगेगा? आप समझते हैं इस चीज को कि अगर सिर्फ ए काम करता तो एक ही एफिशिएंसी से काम हो रहा होता, अगर सिर्फ बी करता तो उसी की एफिशिएंसी से काम हो रहा होता है। बट हर डे में आप देखेंगे कि एफिशिएंसी चेंज हो रही है, काम की स्पीड में चेंजेस आएंगे, क्योंकि पहले दिन ए अपनी रफ्तार से तो बी फिर वो अपनी रफ्तार से। तो आपको इन सब चीजों में नहीं उलझना है, आपको जो कहा गया आपको उस पर फोकस करना है। क्या वो ये है कि आपको फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले तो आप ये निकालिए आपके पास में काम, काम जो मैं कह रहा हूं बार बार वो है कितना, कितना काम आपको करना है। तो 10 और 15 इसका आप एलसीएम लेंगे तो एलसीएम क्या आएगा बच्चे, 30। तो 30 क्या है, टोटल वर्क है। और आप देखेंगे इस टोटल वर्क को करने की कमिटमेंट किस किस की है, एक तो ए की है, और ए क्या कह रहा है कि मैं 10 डेज में काम को कंप्लीट कर सकता हूं। और आप इस चीज को समझते हैं कि इसमें लेबर ये मान के चलते हैं, या हमारी एजम्पशंस होती हैं कि लेबर हर दिन अपना 100% देगा, इसीलिए यहां पर ये आप लेके चलते हैं कि हर एक लेबर का हर दिन का काम बराबर होगा। तो जब ये 10 दिन में 30 काम कंप्लीट कर रहा है और हर दिन बराबर करता हुआ चल रहा है, तो एक दिन का काम क्या है इसका, तो एक दिन का काम इसका क्या होगा, 3। ती-, तीन क्या है, ए का वन डे वर्क है। बी काम को 15 डेज में कर सकता है अकेला, और बी के साथ में भी यह है कि ये हर दिन काम को जो है इक्वल इक्वल करता है। तो फिर ये 30 काम को कित-, को करने में 15 दिन लेता है, तो हर रोज कितना काम कर रहा है, दो, दो क्या है, बी का एक दिन का काम। आइए देखते हैं कि एक राउंड कब जाके कंप्लीट होता है। फर्स्ट डे, पहले दिन सर कौन आया पहले दिन, आप पहले मुझे बताइए फर्स्ट डे कौन आया पहले दिन। तो आप कहेंगे सर पहले दिन तो ए आया, ठीक है, क्योंकि ए ने काम स्टार्ट किया, तो पहले दिन ए आया बच्चे, तो ए एक दिन आएगा, पूरा काम करेगा एक दिन तक लग करके, तो एक दिन में कितना काम कर पाएगा वो, एक दिन में 3 करता, 3। क्या राउंड कंप्लीट हो गया यहां पर? नहीं, यहां पर राउंड अभी कंप्लीट नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि जितने भी लोग इस क्वेश्चन में इन्वॉल्व हैं, जितने भी लेबर, अभी उन सब की इन्वॉल्वमेंट नहीं हुई है। आइए नेक्स्ट डे की बात करते हैं। तो नेक्स्ट डे कौन आया? तो आप कहेंगे सर नेक्स्ट डे तो बी। तो चलिए बी आया तो बी तो अपने हिसाब से काम करेगा, तो बी कितना काम कर पाया नेक्स्ट डे? तो पूरा एक दिन लगा करके बी ने 2 काम करा। क्या अब राउंड कंप्लीट हो गया? हाँ, क्योंकि 2 ही लोग इस क्वेश्चन में इन्वॉल्व हैं और ये का, आपका दोनों के दोनों आ चुके। तो अब आपका राउंड कंप्लीट हो गया। अब आपको क्या देखना होगा कि इस राउंड को कंप्लीट होते होते कितना टाइम लग गया और कितना काम कर पाए। तो सर देखिए इस राउंड को कंप्लीट होते होते 2 दिन का तो समय लग गया और काम कितना कर पाए, 5। तो इसका मतलब साफ और साफ है और क्लियर है कि इस हिसाब से अगर कोई काम करे तो कौन ए आ रहा है फिर बी आ रहा है, उन सब में उलझना नहीं है। मोटा मोटा हिसाब ये रखना है कि भैया 2 दिन में 5 काम हो पाता है।
अब अगले बार भी ऐसे ही अगर ये आते हैं तो फिर ये 3 करेगा, फिर वो 2 करेगा। तो मोटा मोटा हिसाब ये रखिए कि हर 2 दिन में 5 काम निपटेगा आपका। बस इस चीज से आगे चलना है आपको। तो आप, आपके सामने टारगेट क्या है, 30 वर्क करवाना है टोटल काम। और आप ये देखिए एक राउंड में कितना काम आपका हो रहा है, 5। तो एक राउंड के वर्क से आप डिवाइड कर दीजिए 5, तो 30 वर्क पड़ा हुआ है और 5 वर्क आप एक राउंड में कर पाते हैं। 30 यूनिट प्रोड्यूस करना है और आप एक राउंड में 5 यूनिट प्रोड्यूस कर पाते हैं। तो इसका मतलब आप ये बताइए टोटल कितने राउंड लेने पड़ेंगे आपको। तो ये 6 आप डिवाइड कर देंगे टोटल वर्क को एक राउंड के वर्क से, तो नंबर ऑफ राउंड आएगा। इसका ध्यान रखना है कि क्या कब किससे डिवाइड कर रहे हैं और रिजल्ट आ रहा है तो वो क्या आ रहा है। सिर्फ आंसर पे मत जाइए, हर चीज को समझते हुए आगे बढ़िए। तो ये अगर आपने एक राउंड के वर्क से डिवाइड कर दिया तो क्या आएगा, क्या आ जाएगा, डेज नहीं आएगा, नंबर ऑफ राउंड आ जाएगा। कुल इतने राउंड लिए गए इसको कंप्लीट करने में। 6 काम करना था, 6 यूनिट प्रोड्यूस करनी थी, एक राउंड में 5 यूनिट प्रोड्यूस कर रहे थे, तो ये 6 यूनिट प्रोड्यूस, ये 30 यूनिट प्रोड्यूस करने में और एक राउंड में 5 यूनिट प्रोड्यूस कर रहे थे, तो 30 यूनिट प्रोड्यूस करने में कितना टाइम लग जाएगा, कितना, कितने राउंड लग जाएंगे, 6 राउंड लग जाएंगे। तो ये 6 क्या राउंड है, समझ में आया आपको? अब आप ये देखें बच्चे, अब आपको ये बात क्लियर है कि एक राउंड में 2 दिन लगते हैं और आपको पता है पूरा काम 6 राउंड में निपटाया गया है और हर एक राउंड 2 दिन कंज्यूम कर रहा है, तो ये 6 राउंड जो है कितने दिन कंज्यूम करेगा, 2 से मल्टीप्लाई कर दीजिए 12 डेज। तो ये काम कंप्लीट होने में बच्चे 12 डेज लगेगा, यही आपका आंसर है। क्लियर है, समझ गए? आइए और भी एग्जांपल देखते हैं इसमें, और भी क्वेश्चन करते हुए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। A can complete a piece of work in 15 days and B can complete the same work in 20 days. If they work on alternate days, then in how many days they will finish the work? बच्चे इस पे ये है, ए किसी काम को 15 डेज में अगर करे अकेला तो वो कंप्लीट कर सकता है और बी उसी काम को 20 डेज में कंप्लीट कर सकता है। इसमें मेंशन नहीं है क्वेश्चन में, लेकिन वो, अ, मिस्टेक हो गई वो टाइप करते वक्त में, लेकिन ये मान लीजिए आपकी इसमें बी काम को स्टार्ट कर रहा है, ठीक है, मैंने मेंशन कर दिया बी काम को स्टार्ट करता है और अल्टरनेट डेज बेसिस पे काम करते हैं, तो काम को कंप्लीट होने में कितना टाइम लगेगा। अब बच्चे सबसे पहले आप देखिए कि आपका टोटल वर्क क्या है।
तो टोटल वर्क क्या है आपके पास में 15 और 20 का एलसीएम लेंगे तो 60, जो कि टोटल वर्क को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। और ए कहता है कि मैं 15 डेज में काम को कंप्लीट कर लूंगा, मतलब 60 काम कर लूंगा, और हर दिन इक्वल काम करता है तो एक दिन में कितना काम करेगा 15 और ये 60, तो 60 को 15 से डिवाइड कर दीजिए तो 4। और बी कहता है मैं 20 डेज में काम को कंप्लीट कर लूंगा और काम आपके पास में 60 है तो एक दिन में कितना कर रहा है ये 3। क्लियर है? अब आप बच्चे इसमें देखिए फर्स्ट डे कौन आया, फर्स्ट डे बच्चे आया आपके पास में ए, ठीक है, और सॉरी फर्स्ट डे कौन आया, बी आया। और बी कितना काम करेगा, वो अपनी स्पीड के हिसाब से काम करेगा, तो बी कितना काम करता है, बी काम कर रहा है 3। क्या राउंड कंप्लीट हुआ? नहीं, क्योंकि अभी सारे के सारे लोग इन्वॉल्व नहीं हुए हैं। अभी कौन नेक्स्ट डे आ रही है, फिर नेक्स्ट डे कौन आया, ए, और ए अपनी स्पीड से काम करेगा तो नेक्स्ट डे 4 काम हो पाएगा। अब तो सारे के सारे पार्टनर इन्वॉल्व हो गए हैं, अब राउंड कंप्लीट हो गया। अब देखते हैं इस राउंड में कितना टाइम लगा, 2 डेज लगा, और वर्क कितना हुआ, 7 वर्क हुआ। अब बच्चे इसमें आप ये देखें कि आपके पास में 7 काम हुआ और 2 दिन लगा। अब आप देखें सबसे पहले कि आपको काम करना कितना है, आपको आपको काम करना है 60, ठीक है, और एक राउंड में काम कितना हो रहा है आपका 7। तो हमेशा एक राउंड के वर्क से डिवाइड करने से पता लग जाता है कि कितने राउंड लिए जा रहे हैं। तो 60 वर्क करना है और 7 वर्क करने में, 7 वर्क करने में एक राउंड लगता है, तो कितने राउंड लिए गए, तो नंबर ऑफ राउंड पहले फाइंड किया जाएगा। और इसे कैसे आप करेंगे, डिवाइड करेंगे तो 8 राउंड तो कंप्लीट लगेंगे 56 तक, 7 8 56, तो मतलब कि आपके 8 राउंड अगर आप लेते हैं तो 56 वर्क आप कर लेंगे, और इससे आगे जाएंगे तो फिर इतना काम आपके पास में है नहीं। तो मोटा मोटा आप कितने राउंड ले पाए यहां पर, अगर 60 काम करना हो, 7 काम एक राउंड में कर पाते हो तो कितने राउंड ले पाओगे आप, 8 राउंड पूरे पूरे ले पाओगे। तो ये 8 तो आपके पास में राउंड आ गए, लेकिन क्या काम कंप्लीट हुआ आपका? नहीं ना, काम तो 60 था, और जबकि आप 8 राउंड लोगे तो 7 8 56 ही काम हो पाएगा उसमें, तो फिर कितना काम आपका रह गया। ये रिमेनिंग वर्क के नाम से आप लिख दीजिए कि 4 काम अभी आपका बकाया है, बाकी तो भैया 8 राउंड में निपटा दिया गया है। और आइए आप अच्छे समझते हैं कि यहां पर एक राउंड में कितना टाइम लगा है, 2 दिन लगा है, और ये 8 राउंड लिए गए हैं तो इस 8 राउंड में 16 दिन तो समय लगा है। क्लियर है? लेकिन काम अभी कंप्लीट आपका बच्चे नहीं हुआ है। क्यों काम कंप्लीट आपका नहीं हुआ है? क्योंकि अभी आपके पास में जो काम है रिमेनिंग वर्क वो 4 है। अब आप बताइए जो काम बच गया, जो बचा खुचा काम है, उसको करने के लिए पहले ऑफर किसको देंगे आप? याद कीजिए मैंने क्या कहा था, जो काम को स्टार्ट करता है पहले ऑफर उसी को दिया जाता है। तो आइए अब बी आएगा, तो बी आएगा तो बी तो ज्यादा ज्यादा क्या करेगा, पूरा एक दिन ही लगा सकता है।
दो दिन तो बिल्कुल बैक टू बैक काम नहीं करेगा वो, क्योंकि एक दिन के बाद ही बारी चेंज हो जाती है। तो बी अगर पूरा दिन भी लगा दे यहाँ पर आकर के, एक दिन और लगा दे, तो कितना ही काम कर पाएगा, तीन ही तो काम कर पाएगा। तो बी आया, लगाया, पूरा दिन लगा और तीन काम कर भी दिया, लेकिन अभी भी एक काम बचता है और बी ने आकर के अभी एक दिन लगा दिए हैं। मेरी बात समझ रहे हैं आप? तो कितने हो गए आपके पास में? 70 डेज तो अभी हो चुके हैं, लेकिन काम अभी तक कंप्लीट आपका नहीं हुआ है। क्यों? क्योंकि अभी आपका एक काम रहता है। अब इस एक काम को बी तो नहीं करेगा क्योंकि उसकी बारी तो चेंज हो गई है। अब कौन करेगा बच्चे? अब करेगा इसको ए की बारी आ जाएगी, और ए एक दिन लगा दे तो पूरा चार काम करता है, लेकिन ए को चार काम थोड़ी नहीं दिया जा रहा है, एक ही काम तो बचा हुआ है, तो पूरा दिन खर्च नहीं करेगा, दिन का एक चौथाई हिस्सा खत्म कर, खर्च करेगा। तो अगर ये कम पड़ रहा है इसके जो है वर्क, एक दिन के वर्क से, तो डिवाइड करा करो आप। तो क्या आ गया आपके चार से, अगर आपने इसको रिमेनिंग वर्क एक है और पूरा एक दिन में चार काम कर सकता है, तो उससे डिवाइड कर दीजिए, तो वन बाय फोर्थ पूरा डेज ही लगेगा, डेज का वन बाय फोर्थ टाइम लगेगा। तो 17 डेज के साथ साथ में वन बाय फोर डेज और लग जाएगा, तो 17 वन बाय फोर डेज इसका आंसर है। बात समझ गए? क्लियर है? आइए और भी अच्छे तरीके से क्लियर करने के लिए और भी एग्जाम्पल को लेते हैं। ये बात समझ में आई? यहां पर क्या हुआ था देखिएगा, 60 टोटल वर्क था और एक राउंड में 7 वर्क हो रहा था, तो मैक्सिमम तो आप 8 ही राउंड ले पाओगे अगर 60 काम है तो। तो 56 काम आपका हो गया, 8 राउंड ले लिया आपने, लेकिन 56 ही काम हुआ, 4 तो रहता है, और 8 राउंड ले लिए तो हर राउंड 2 दिन के हिसाब से 16 दिन तो वैसे ही लग चुके हैं, लेकिन 4 काम आपका बाकी है। इस 4 काम के लिए कौन आएगा? बी आएगा, क्योंकि स्टार्ट बी ने ही करा था। तो बी आता है, बी पूरा दिन लगा करके काम करेगा, पूरा एक दिन प्लस हो गया बी ने लगाया, लेकिन 3 ही तो करेगा वो अपनी कैपेसिटी के हिसाब से। तो पूरा का पूरा दिन लगाने के बाद भी अभी एक काम रहता है, 17 दिन हो चुके हैं। अब इसको करने के लिए ए आएगा, तो एक दिन में 4 काम कर सकता है, उसको करना लेकिन एक ही है, तो पूरा दिन नहीं लगाएगा, दिन का 1/4 लगाएगा। आप उसके काम से डिवाइड कर दीजिए, तो 17 प्लस 1/4 डे और लगा तो 17 1/4 डेज। क्लियर है बच्चे, समझ में आया? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को लेते हैं। A can complete a piece of work in 12 days. A can complete a piece of work in 12 days. B can complete the same work in 15 days. B उसी काम को अगर अकेला करे तो 15 डेज में कर सकता है। If B starts the work and they work on alternate days, B ने काम को स्टार्ट किया और वो अल्टरनेट डेज बेसिस पे काम करते हैं, then in how many days they will finish the work.
अब देखिए दो एग्जांपल ले चुका हूं और भी इसको और अच्छे से क्लियर करते हैं। पहले आप अपना टोटल वर्क फाइंड करो क्या है टोटल वर्क आपका। टोटल वर्क आपका अगर आप इनके टोटल डेज का अगर आप एलसीएम लेंगे 60, ये टोटल वर्क को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसको करने की कमिटमेंट किस किस की है, एक तो ए की है। ए क्या कह रहा है जी हम 12 डेज में कंप्लीट कर लेंगे 60, तो एक दिन में कितना काम कर रहे हैं 5। और बी कहता है जी हम तो 15 डेज में कंप्लीट कर सकते हैं, तो एक दिन में कितना काम कर रहा है 4। क्लियर है? अब आप इस चीज को अच्छे से देखिए और समझिए कि फर्स्ट डे कौन आया, बी ने स्टार्ट किया तो बी आएगा और कितना काम करेगा, अपने हिस्से का 4 काम कर पाएगा। क्या राउंड कंप्लीट हुआ? नहीं, क्योंकि अभी सारे के सारे लोग इन्वॉल्व नहीं हुए हैं। आइए फिर अल्टरनेट डेज बेसिस पे है तो नेक्स्ट डे आप कौन आया, ए आया है। तो ए अगर आएगा तो देखिएगा कि ये कितना काम आपका करेगा, तो ए अपनी कैपेसिटी के हिसाब से काम करेगा 5। अब तो राउंड कंप्लीट हो गया क्योंकि सारे लोग आ गए, तो देखिए काम कितना हुआ, 2 दिन लगे हैं एक राउंड में और वर्क कितना हुआ, 9 वर्क हुआ है। क्लियर है बच्चे, समझ में आया? अब आप इस चीज को देखें कि आपके पास में टोटल कितना वर्क था, 60, और आप जो है कितना कर पाए एक राउंड में, एक राउंड के वर्क से, एक राउंड के वर्क से आप डिवाइड कर दिया करो। क्लियर है? तो आप यहां पर कितना काम आप यहां पे कर पाए, इस चीज को आप देखें। क्लियर है? कोई डाउट किसी बच्चे को तो पूछ लीजिए। अब आप देखेंगे यहां पर तो आप 9 से डिवाइड करेंगे तो मैक्सिमम आप जो है नाइन सिक्स फिफ्टी फोर, तो आप जो है मैक्सिमम से मैक्सिमम जो है 6 राउंड ले पाएंगे, मैक्सिमम 6 राउंड ले पाएंगे आप, जिसमें कि 54 काम ही कर पाएंगे आप। तो फिर भी अगर आपने, अगर आपने 6 राउंड लिया और 54 वर्क को अगर आपने निपटा दिया तब भी, भी अभी भी आपका जो है 6 रिमेनिंग वर्क रहता है बच्चे, वो क्या है, वो 6 है आपका रिमेनिंग वर्क। क्लियर है? और आपका 6 राउंड लिया है, एक राउंड में 2 दिन तो 6 राउंड में 12 दिन, लेकिन अभी भी काम कंप्लीट नहीं हुआ है क्योंकि आपका 6 काम तो रहता है। अभी इस 6 काम को करने के लिए कौन आएंगे, जिसने कि स्टार्ट किया था पहले ऑफर उसी को किया जाएगा। तो बी अगर आ भी जाए तो पूरा दिन भी लगा दे तो ये 4 ही काम कर पाएगा, लेकिन 2 अभी भी बच जाएगा। तो पूरा एक दिन अभी प्लस और हो चुका है, लेकिन 13 डेज हो चुके हैं बच्चे। लेकिन आप इस चीज को समझिए कि अभी काम कंप्लीट नहीं हुआ क्योंकि 4 ही काम हो पाया, अभी 2 काम और अभी रहता है। अब इस 2 काम को करने के लिए ए वापस आएगा, तो भैया ए तो एक दिन में 5 काम कर सकता है, लेकिन उसको 5 नहीं करवाना, सिर्फ 2 ही करवाना है। तो दिन का कितना हिस्सा लेगा, उसके काम से डिवाइड कर दीजिए, 2/5, तो 13 दिन वैसे प्लस टू बाई फाइव ऐसे, तो करेक्ट आंसर क्या है इसका, थर्टीन टू बाई फाइव डेज। समझ रहे हैं इस चीजों को, क्लियर है? एक और क्वेश्चन देखते हैं। देखिए सेम क्वेश्चंस मैं कई बार रिपीट कर रहा हूं, अच्छे से आपको समझ में आ जाना चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चे इस टाइप में, A can complete piece of work in 10 days. A किसी कार्य को अकेला 10 दिन में कर सकता है। B can complete the same work in 30 days. B उसी काम को अगर करे अकेला तो 30 दिन में कर सकता है। If A starts the work and B join him every third day, अगर ए काम को स्टार्ट करता है और बी जो है थर्ड डे ज्वाइन करता है, थर्ड डे ध्यान रखिएगा, then in how many days they will finish the work. बच्चे देखिए, ए ने काम स्टार्ट किया और बी थर्ड डे ज्वाइन करता है। आइए सबसे पहले देखते हैं हमारे पास में काम क्या है। तो टोटल वर्क क्या होगा हमारे पास में, इसका एलसीएम लेंगे 10 और 30 का, तो एलसीएम हमारे पास में 30 ही आएगा जो टोटल वर्क है। और ए कहता है जी मैं 10 दिन में पूरा काम कंप्लीट कर सकता हूं, तो 30 काम कर सकता है 10 दिन में, तो एक दिन का काम ए का क्या है 3। और बी कहता है जी मुझे तो 30 दिन में काम पूरा करता हूं, तो ये हर दिन एक काम करता हुआ चल रहा है। आइए देखते हैं राउंड कब कंप्लीट होता है। फर्स्ट डे कौन आया, ए। कितना काम होगा, अपने हिस्से काम 3 करेगा। नेक्स्ट डे कौन आया, बी तो थर्ड डे ज्वाइन करता है, लेकिन नेक्स्ट डे सेकंड डे तो बी नहीं आया, तो सिर्फ ए अकेला ही है। समझना होगा आपको क्वेश्चन को अच्छे से, और वो ए ही है तो काम वो 3 ही होगा। आइए अब आते हैं थर्ड डे, बी ज्वाइन करता है, तो इसका मतलब क्या यह है कि सिर्फ बी ही काम करता है, बी ने ज्वाइन किया, इसका मतलब ए तो है ही, बी ने ज्वाइन करा, तो थर्ड डे ए और बी दोनों ही काम करेंगे। ठीक है बच्चे, क्लियर है? बच्चे कुछ इस भरोसे से उम्मीद में रहते हैं कि कोई ट्रिक मिल जाए कि क्वेश्चन को बिना स्टडी किए ही लगाया और आंसर आ गया, तो इस तरीके से बच्चे काम नहीं चलेगा। देखिएगा थर्ड डे क्वेश्चन को बड़े डिटेल में पढ़िए, उसमें इन्वॉल्वमेंट दिखाइए अपने, सारे डायरेक्शन आपको अपने आप मिलेंगे। थर्ड डे, थर्ड डे ए तो था ही, बी ज्वाइन करता है, तो थर्ड डे जो वर्क होगा वो सिर्फ 3 नहीं होगा या फिर सिर्फ 1 नहीं होगा, दोनों ही हैं, तो फिर काम आपका 4 होगा। अब आपका राउंड कंप्लीट हुआ बच्चे, 2 दिन में कहां राउंड कंप्लीट नहीं हुआ था क्योंकि बी की इन्वॉल्वमेंट नहीं हुई थी। अब आपका जो है राउंड कंप्लीट हुआ क्योंकि सारे लोग इन्वॉल्व हो चुके। तो टाइम कितना लगा भैया यहाँ पे, यहाँ पे 3 डेज का टाइम लग गया, ठीक है। और वर्क कितना हुआ आपका, तो यहां पर आपके पास पे 10 वर्क आप कर पाए। क्लियर है? आइए अब समझते हैं इस चीज को कि आपके टोटल वर्क को मैंने क्या बताया, एक राउंड के वर्क से डिवाइड कर दिया करो 10, एक राउंड में 10 वर्क निपटा दिए जाते हैं और 30 वर्क है, तो इस तरीके से कितने राउंड लेने पड़ेंगे। ये बड़ा सिंपल और बड़ा इजी सा हो गया, 3 राउंड पूरे पूरे लेने पड़े, कुछ बचा उचा नहीं यहां पर, ठीक है। और हर एक राउंड 3 दिन कंज्यूम कर रहा है, तो 3 राउंड कितने दिन कंज्यूम कर लेगा, 3 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 9 डेज में आपका काम कंप्लीट हो जाएगा। क्लियर है? आगे बढ़े, देखिए लास्ट क्वेश्चन है इस टाइप में, फिर हम टाइप चेंज कर देंगे।
देखिए बच्चे questions. A can complete a piece of work in 10 days. A किसी काम को अकेला 10 दिन में समाप्त कर सकता है। And B can complete the same work in 15 days. B उसी काम को अगर करे तो अकेला तो 15 दिन में कर सकता है। And C can complete in 20 days. C भी है भाई यहां पर, जो कि अगर वो अकेला करे तो 20 डेज में कंप्लीट कर सकता है। If A do the work regularly with the help of B and C on alternate days, then in how many days they will finish the work? कह रहा है कि ए तो रेगुलर काम पर है, लेकिन वो एक दिन तो बी की हेल्प लेता है और एक दिन वो सी की हेल्प लेता है, तो पूरा काम खत्म होने में कितना समय लगेगा? आइए सबसे पहले आपको अपना टोटल वर्क देखना होगा कितना है। तो टोटल वर्क बच्चे 10, 15 और 20 का एलसीएम लेंगे तो 60। आइए देखते हैं ए बी सी की कमिटमेंट क्या क्या है। ए तो कहता है मैं 10 दिन में पूरा काम कर लूंगा, तो एक दिन में कितना काम कर रहा है? 6। बी कहता है कि मैं 15 दिन में पूरा काम कर लूंगा, तो एक दिन में कितना काम कर रहा है? 4। और सी कहता है कि जी मैं 20 दिन में पूरा काम कर लूंगा, तो ये 20 दिन में 60 कर लेगा, तो रोज कितना करता हुआ चल रहा है? 3, क्योंकि हर दिन काम बराबर होता है। अब यहां पर सबसे पहले आइए देखिए एक राउंड में क्या हो रहा है। फर्स्ट डे ए तो रेगुलर है तो ए तो रहेगा ही रहेगा। एक दिन बी की हेल्प लेता है और एक दिन सी की हेल्प लेता है। तो फर्स्ट डे कौन है? ए अकेला ही है, बी की हेल्प ले रहा है, तो एक दिन बी की हेल्प लेता है, तो फर्स्ट डे ए के साथ साथ बी भी है। तो कितना काम होगा पहले दिन? ए और बी जब दोनों काम करेंगे तो ए अपने हिस्से का 6, अपने हिस्से, बी अपने हिस्से का 4 करेगा तो 10 काम होगा। कि राउंड कंप्लीट हो गया यहां पर? बताइए जरा, क्या राउंड कंप्लीट हुआ? नहीं ना, क्योंकि अभी सारे लोग इन्वॉल्व नहीं हुए हैं, सी अभी रहता है। आइए नेक्स्ट डे आते हैं। नेक्स्ट डे कौन है? ए तो रेगुलर है, अब बी और सी से अल्टरनेट डेज बेसिस पे हेल्प ले रहा है, तो नेक्स्ट डे अब बी की हेल्प नहीं लेगा, अब वो सी की हेल्प ले रहा है। तो नेक्स्ट डे ए के साथ में कौन आ गया? सी भी आ गया। तो यहाँ पे कितना काम आपका होगा नेक्स्ट डे? ए और सी जब दोनों है तो ए अपने हिस्से का 6 करेगा, सी अपने हिस्से का 3 करेगा, तो 9 काम होगा। तो बच्चे यहां पर देखिए अब आपका राउंड कंप्लीट हो गया, क्योंकि ए बी सी तीनों की इन्वॉल्वमेंट हो चुकी है। टाइम कितना लगा आपका बच्चे? 2 दिन। और काम कितना हुआ आपका? 19 वर्क हुआ। और आपको क्या समझाया गया है कि टोटल वर्क को लिया करो और एक राउंड के वर्क से आप डिवाइड कर दिया करो। क्लियर है? समझ में आया आपको? कोई डाउट? तो आप करेंगे तो नाइनटीन थ्री जा फिफ्टी सेवन, तो 3 राउंड तो पूरे पूरे आपको नजर आ रहे हैं। क्लियर है? 3 राउंड तो बच्चे आपको नजर आ रहे हैं कि 3 राउंड आपके हो गए, तो 3 राउंड तो ये पूरे पूरे हो गए 57। लेकिन अभी भी आपका तीन काम जो रिमेनिंग वर्क है वो क्या है आपका थ्री बाकी है। तो भैया तीन राउंड तो ले लिए हैं और आपको पता है हर एक राउंड दो दिन ले रहा है, तो तीन राउंड आपका छह दिन ले लेगा। अब आप देखें यहां पर आ, तीन काम बच रहा है, इसको करने के लिए कौन आएगा? तो फर्स्ट डे काम पे कौन थे? ए और बी थे। तो कितना काम हो रहा था? दस। तो आप दस से डिवाइड कर देंगे तो छह दिन प्लस तीन बटा दस, तो six three by ten days आपका आंसर है। समझ में आया बच्चे? तो ये था हमारा टाइप ट्वेल्व, जिसमें हमने अल्टरनेट डेज बेसिस पे काम कैसे करते हैं, और अब हमने चार क्वेश्चंस इस पे हमने डिस्कस भी किया और हर तरीके के सवाल इस पे हमने ले लिए। अब किसी तरीके का कोई कंफ्यूजन इस पे नहीं होना चाहिए, ठीक है, क्लियर है। अब बढ़ते हैं हम टाइप थर्टीन। हाँ जी बच्चों, टाइप थर्टीन में आप देखेंगे हम वर्क एंड वेजेस के ऊपर इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस हैं वो हम डिस्कस करेंगे। ये बहुत ही इजी टाइप, आसान टाइप है, और दूसरी बात एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट भी है। तो आइए सबसे पहले आप समझते हैं कि वर्क एंड वेजेस है क्या, वेजेस जो है किस बिहाफ पे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। जनरली ये सुनने में आता है कि बॉयज और मेल और फीमेल के जो सैलरी है, वेजेस है, उसमें जो है एक तरीके से पार्शियलिटी होती है। ये जनरली हम सुनने में आती है ऐसी चीज़ें। आप देखते हैं कई बार आप न्यूज़पेपर भी पढ़ते हैं आप इन चीज़ों को कि जो कोई मेल है, पुरुष है, उसको ज़्यादा मिलती है वेजेस, कोई जो है महिला है, लेडी, उसको जो है कम मिलती है। जनरली ऐसा सुनने में आता है। और कई बार इस तरीके की चीज़ें आप जो है फिल्म इंडस्ट्री वगैरह में देखने को आपको मिलती हैं चीज़ें कि भाई जो एक्टर होते हैं उनको ज़्यादा अच्छा अमाउंट मिलता है और जो एक्ट्रेस होते हैं उनको जो है कम अमाउंट मिलता है। बच्चे आ, क्या जनरली ऐसा होता है कि बॉयज़ और गर्ल्स के बीच में जो है पार्शियलिटी होती है सैलरी को, वेजेस को लेकर के? नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता है। क्यों? आप जनरली देखें बच्चे आप तो आ, अगर कोई फीमेल डॉक्टर है और कोई मेल भी डॉक्टर है, लेकिन वो फीमेल डॉक्टर एक्सपीरियंस्ड है, तो उसको सैलरी ज्यादा मिलती है मेल से। चार्टेड अकाउंटेंट है कोई, जहां पर कि मेंटली वर्क है वहां पर जो है बेसिकली बच्चे क्या होता है कि काम के मामले में जो है ये दोनों ये इक्वल एफिशिएंट भी हो सकते हैं, या फिर जो फीमेल है वो ज्यादा भी एफिशिएंट हो सकती है काम करने के मामले में, तो वहां पर उनको सैलरी ज्यादा भी मिलती है। लेकिन जब अगर आप बात करें किसी बिल्डिंग को बनाने की बात करें, कंस्ट्रक्शन के काम करें, या किसी आप मूवी की बात करें, तो उसमें ज्यादा काम किसका रहता है, ज्यादा काम कौन करता है, तो उस हिसाब से जो है फिर ये मेल को ज्यादा यहाँ, यहाँ पे जो है वेजेस मिल जाती हैं। तो आपको समझना होगा कहीं ना कहीं कि हम वेजेस को किस बिहाफ पे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। हम एफिशिएंसी के बिहाफ पे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। जो जितना एफिशिएंट होता है उसको हम उतने ज्यादा वेजेस देंगे, जो कम एफिशिएंट होगा उसको हम कम वेजेस देंगे। इसलिए एक बच्चे की जो है उससे भी कम होती है, एक फीमेल की थोड़ी ऊपर होती है और जो मेल होता है उसकी ज्यादा होती है, अगर फिजिकली कोई वर्क करना हो तो।
मेंटली में तो भैया जो ज्यादा अच्छे तरीके से एफिशिएंट है उस काम को करने में उसको ज्यादा मिलती है। तो यहाँ पे मैंने कितने ये पूरी कहानी मैं आपको बता रहा हूँ सिर्फ आपका माइंड सेट करने के लिए कि वेजेस आप किस बिहाफ पे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। वेजेस को आपको जो है एफिशिएंसी के बिहाफ पे डिस्ट्रीब्यूट करना है, ठीक है। जो बेहतर, नहीं तो मेल ना फीमेल ना चिल्ड्रन, कोई नहीं देखना, जो ज्यादा एफिशिएंट है उसको ज्यादा पेमेंट मिलेगा, जो कम एफिशिएंट है उसको कम पेमेंट मिलेगा। ऐसा नहीं कि हम तीन दोस्त हैं काम करने के लिए चले गए और तीनों ने बराबर बराबर पैसे बांट लिए, चार लोग हैं चारों काम करने निकल गए और पैसे जो आए बराबर बांट लिए। क्लियर है? ऐसा नहीं है। जब भी वेजेस बटेगा यहाँ पर किस ब्याह पे बटेगा, आपके एफिशिएंसी के ब्याह पे आपके जो है वेजेस को आप डिस्ट्रीब्यूट करोगे। क्लियर है बच्चे? मैंने कहा आप थोड़ी देर पहले कि ये टॉपिक बहुत आसान है आपके लिए। ये मैंने किस ब्याह पे कहा, आपको कुछ पॉइंट्स पे फोकस करना है और ये टॉपिक आप बहुत इजीली कर लेंगे। फर्स्ट, जितने भी लोग इन्वॉल्व हैं इस टॉपिक में, वर्क एंड वेजेस रिलेटेड टॉपिक में, ए बी या फिर ए बी सी या फिर ए बी सी डी, जितने भी लोग इन्वॉल्व हैं उन सब का पहले आपको इंडिविजुअली वन डे का वर्क कैलकुलेट करना होगा। जितने भी पार्टनर, जितने भी लोग इसमें इन्वॉल्व हैं उन सबका individual one day work calculate करना होगा। अगर ए बी सी डी है, चार लोग हैं, तो ए का वन डे वर्क, बी का वन डे वर्क, सी का वन डे वर्क और डी का वन डे वर्क, चारों का इंडिविजुअल वन डे वर्क पता होना चाहिए। तो पॉइंट नंबर वन आपको ध्यान रखना है कि इस टॉपिक में जितने भी लोग इन्वॉल्व होंगे सबसे पहले आपका फोकस, आपका ध्यान, आपकी कैलकुलेशन सब कहां लगा दोगे, उन सभी के वन डे वर्क को कैलकुलेट करने में। पॉइंट नंबर वन ये है। पॉइंट नंबर टू, उनके वन डे वर्क का आपको क्या करना है, रेशो लेना है, मतलब कि उनके एफिशिएंसी का रेशो लेना है आपको। पॉइंट नंबर टू, उनके वन डे वर्क का आपको रेशो लेना है। पॉइंट नंबर थ्री, उस रेशो में आपको जो भी वेजेस होगा उसको आपको डिस्ट्रीब्यूट कर देना है। तो तीन पॉइंट में ही ये खत्म हो जाता है टॉपिक। कैसे, कुछ एग्जांपल से इस चीज को क्लियर करते हैं। एग्जाम्पल क्या है, जैसे क्वेश्चन लेते हैं, two men undertook a work costing 960 rupees, 960 रुपए में कॉन्ट्रैक्ट लिया। If they alone can complete the work in 16 days and 24 days, दो लोग हैं, मान लेते हैं ए और बी। ए अकेला उस काम को 16 दिन में कर सकता है और बी अकेला उस काम को 24 दिन में कर सकता है। क्लियर है? Respectively, and with the help of the third man they can finish the work in 18 days. और कह रहा है कि तीसरे मैन की हेल्प से ए बी और तीसरा मैन क्या है आपका सी, तीनों तीसरे थर्ड मैन की हेल्प से, तो थर्ड मैन के हेल्प से मतलब ये हो गया कि ए बी के साथ साथ में अगर ती, तीसरा भी, अगर ये तीनों काम करते तो वो काम कितने दिनों में हो पाएगा आपका, वो काम आपका जो है 8 दिन में फिनिश हो पाएगा।
8 डेज में कंप्लीट हो पाएगा। तो यही क्वेश्चन है कि फिर जो है इसमें आपके पास पे then what will be the share of the third man, तीसरे आदमी का जो है हिस्सा क्या होगा, ये कह रहा है आपसे। तो ए किसी काम को 16 दिन में कर सकता है, बी उसी काम को 24 दिन में कर सकता है, और ये सी की हेल्प से अगर ये काम करें तो ये इस काम को जो है 8 दिन में कंप्लीट कर सकते हैं। क्लियर है? तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप बच्चे इस चीज को अगर आप कैलकुलेट करें तो मैंने क्या कहा, पॉइंट नंबर 1, तीन लोग हैं ए बी सी, तीनों को आपको पहले वन डे वर्क निकालना होगा। खैर ए का वन डे वर्क तो बहुत ईजी है, वन बाई सिक्सटीन, क्योंकि आपको समझाया गया है जिनका टोटल टाइम पता हो उनको रिवर्स कर दोगे तो वन डे वर्क बन जाता है। वीडियो के पार्ट ए में, फर्स्ट पार्ट में आपको ये समझाया गया है। बी का वन डे वर्क क्या है, वन बाय ट्वेंटी फोर। अब आप बच्चे वन बाय एट करेंगे ना तो ये सी का वन डे वर्क नहीं आएगा, क्योंकि ए बी सी की हेल्प से 8 दिन में कर पाता है, तो तीनों का वन डे वर्क आ गया। जबकि आपके पास में तीन लोग हैं ए बी और सी, तो आपको ए का भी वन डे वर्क चाहिए था, बी का भी वन डे वर्क चाहिए था और सी का भी आपको वन डे वर्क चाहिए था। तो ए और बी के दोनों के इंडिविजुअल वन डे वर्क तो आ गया हमारे पास में, लेकिन हमारे पास में सी का नहीं है। अगर आपने वन बाय एट कर भी दिया तो ये ए बी सी तीनों का वन डे वर्क है। ध्यान लगाइए, दिमाग लगाइए और बताइए कि थर्ड पर्सन का वन डे वर्क कैसे निकालेंगे। बहुत सिंपल, ए बी सी तीनों के वन डे वर्क में से अगर मैं ए का बी के वन डे वर्क को सेपरेट कर दूँ तो फिर जो मेरे पास में आएगा वर्क वो क्या आएगा मेरे पास में, सी का ही काम बचेगा। तो ये ए बी सी तीनों के वर्क में से अगर मैं ए का वन डे वर्क, मैं बी का वन डे वर्क सब्ट्रैक्ट कर रहा हूं तो देखते हैं क्या आता है मेरे पास में। जो भी आएगा ए बी सी तीनों में से ए और बी एलिमिनेट कर रहा हूं तो जो रह जाएगा वो सी का ही काम बचेगा। तो C is one day work हमारे पास में आएगा। तो आइए एलसीएम क्या आएगा इसका, 48, तो 6 माइनस 3 2, तो वन बाय फोर्टी एट आया। क्या आया आपके पास में, वन बाय फोर्टी एट। और आपको क्या समझाया है मैंने, पॉइंट नंबर 1 क्लियर है कि जितने भी लोग हैं उनका वन डे वर्क निकालोगे और आपके पास में आ गया सी का one day work. Point number 2, उनके वन डे वर्क का रेशो लोगे तो ए का वन डे वर्क क्या है, वन बाय सिक्सटीन, बी का वन डे वर्क क्या है, वन बाय ट्वेंटी फोर और सी का वन डे वर्क क्या है, वन बाय फोर्टी एट। अब ये तीनों का वन डे वर्क है और इनका आपको रेशो लेना है। और रेशो में आपने एक चीज अच्छे से सीख ली होगी, वो ये कि कभी भी फ्रैक्शन के टर्म्स का आप रेशो लेते हैं तो आपको सबसे पहले डिनोमिनेटर का एलसीएम लेकर के उस सभी फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई करना होता है। ऐसा क्यों? जिससे कि डिनोमिनेटर आपका एलिमिनेट हो जाए। और रेशो को किसी पर्टिकुलर नंबर से मल्टीप्लाई करते हो उससे रेशो पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, रेशो आपका सेम रहता है, बस आप फ्रैक्शन से बच जाते हैं, कैलकुलेशन आपका आसान हो जाता है। तो यहाँ अगर आप देखें कि आपका डिनोमिनेटर का आपका एलसीएम ले तो क्या आएगा 48, तो सबको 48 से अगर आप मल्टीप्लाई कर भी दें, सबको 48 से आपको मल्टीप्लाई करना है, सबको आपको 48 से मल्टीप्लाई करना है, तो आइए देखते हैं क्या आएगा।
3 2 1, ये आ गया बच्चे इनके एफिशिएंसी का रेशो। अब आपको पैसे को इनके एफिशिएंसी के रेशो में ही बांटना है। कैसे? आपको पता है कि ए, बी और सी के एफिशिएंसी का रेशो 3 रेशो 2 रेशो 1 है और कुल पैसे कितने हैं बच्चे? 960 रुपए हैं। अब आपको इस रेशो में पैसों को बांट देना है। अब आपको रेशो आना चाहिए, रेशो कैसे अप्लाई करते हैं। ये 360 रुपए क्या है? टोटल है ना, तो और टोटल कितने शेयर लग कर रहे हैं? 3 इसको मिलेगा, 2 इसको और 1 इसको, तो टोटल कितने शेयर हो गए? 6। तो ये 960 रुपए के टोटल 6 शेयर, तो ईच शेयर कितने का होगा वो आ जाएगा आपको। क्लियर है? और आपसे क्या पूछ रहा है, थर्ड पर्सन का क्या पार्ट, आ, क्या शेयर रहेगा, तो थर्ड पर्सन का शेयर क्या है? 1, तो 1 से मल्टीप्लाई कर देंगे आप। तो सॉल्व करते हैं इसको, सिक्स वन जा सिक्स, आपका three six one sixty rupees आपको मिलेगा, किसको? थर्ड पर्सन को मिलेगा। क्लियर है बच्चे, समझ में आया? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं टाइप 13 में। बच्चे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्या कह रहा है। आ, हमेशा ध्यान रखिएगा इस तरह के क्वेश्चंस को आपको ऐसे ही करना है। P, Q and R are appointed to complete a work costing 5750 rupees. कितने हैं? P है, Q है और R है, जिनको अपॉइंट किया गया है किसी काम को करने के लिए, जो का, जो कि कितने कॉन्ट्रैक्ट दिया गया आपका 5750 रुपीस का। If P and Q together finished 19 by 23 work, P और Q मिल करके उस काम का 19/23 भाग निपटाते हैं। And Q and R together 8/23। क्या कह रहा है आगे कि P and Q this and Q और R कितना करते हैं, Q और R अगर मिल करके काम करें तो कितना करेंगे, 8/23 काम निपटा पाते हैं। तो Q का शेयर क्या है? अब बच्चे आप इसमें देखें कि काम तो आपके पास में पूरा 1 होता है, मेरी बात समझिए, काम तो पूरा आपके पास में क्या हुआ, 1 होगा। तो P Q R 3 लोग हैं और पूरा काम आपको बताया गया है कि 1 है, तो पूरा काम अगर आपके पास में 1 है उसमें से मैं 19/23 काम सब्ट्रैक्ट कर दूं जो कि P और Q ने करा है, तो जो बाकी का काम आ गया वो जाहिर सी बात है वो आर ने ही किया होगा, क्योंकि पी क्यू आर मिलकर के काम कर रहे हैं और काम को कंप्लीट कर रहे हैं। तो पी क्यू ने इतना काम किया, ये मुझे मेंशन है और पूरा काम मुझे पता है। अगर मैं सब्ट्रैक्ट कर दूंगा तो बाकी काम किसने किया होगा, आर ने ही किया होगा। तो आर का वर्क आप निकाल सकते हैं कि आर ने क्या काम करा है। तो आप पी और क्यू का सब्ट्रैक्ट कर दीजिए टोटल वर्क में से, तो आप इसमें से माइनस करेंगे तो आपका फोर बाई ट्वेंटी थ्री आ गया। किसका काम आ गया, आर का काम आ गया। क्लियर है बच्चे? अब आप इसमें ये एक चीज और देखें कि क्यू और आप इसमें वन, पूरा काम आपके पास में वन है, ठीक है। और इसमें से अगर बच्चे आप एट बाय ट्वेंटी थ्री, पूरा काम आपके पास में क्या है, पूरा काम आपके पास में वन है, और इसमें से आप जो है एट बाय ट्वेंटी थ्री जो किसका वर्क है, जो कि क्यू और आर का वर्क है, तो पूरे काम में से क्यू और आर ने इतना करा, अगर ये निकाल दो तो जो बच जाएगा जाहिर सी बात है वो पी ने काम किया होगा। क्लियर है? तो आइए सब्ट्रैक्ट करते हैं तो क्या आएगा आपके पास में, फिफ्टीन बाय ट्वेंटी थ्री। क्लियर है? तो मेरे पास में आर का भी काम आ गया कि आर ने कितना किया, मेरे पास में पी का भी काम आ गया, पी ने कितना किया। अब आइए देखिएगा यहां पर आर और आ, मेरे पास में किसका मिसिंग है, अभी क्यू का मिसिंग है, तो कोई सा भी इक्वेशन ले लीजिए। चलिए पी प्लस क्यू, अगर मैं पी प्लस क्यू का जो काम है वो क्या है, उन्नीस बटा तेईस, उसमें से अगर मैं पी का सब्ट्रैक्ट कर दूं पंद्रह बटे तेईस, तो पी क्यू में से अगर मैं पी का सब्ट्रैक्ट कर दूं काम, तो जो काम बचेगा वो क्यू का बचेगा, और वो क्या होगा जरा बताइए, चार बटा तेईस। तो अब आप देखिए पी का भी आपके पास में काम है, क्यू ने कितना करा काम वो भी है, और आर ने कितना काम करा वो भी है। तो आइए देखते हैं इनके काम में कितना कितना काम हुआ है। भाई पी ने तो करा है पंद्रह बटा तेईस, जी क्यू ने करा है चार बटा तेईस, और जी आर ने काम कर रखा है चार बटा तेईस। अब इनके जो जो काम करा है इनके काम के रेशियो को ले लेते हैं, जितना जिसने ज्यादा काम करा होगा ज्यादा पैसा मिल जाएगा, कम काम किया है कम पैसा मिलेगा। तो भैया यहाँ डिनोमिनेटर सेम है तो ये एलिमिनेट हो जाएगा, और किस रेशियो में फिफ्टीन रेशियो फोर रेशियो फोर में ये पैसा आपका बटेगा। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? अब आप इस चीज में देखेंगे तो टोटल आपका अमाउंट कितना है, five thousand seven hundred and fifty rupees. Clear है? और आप यहां पे देखें सबसे पहले कि आपके पास में टोटल कितना शेयर, पंद्रह चार उन्नीस सौ चार तेईस में आप लगा रहे हैं पूरा शेयर। क्लियर है ना, समझ में आया आपको? और पूछ किसका शेयर रहा है इसमें, आपका क्यू का शेयर पूछ रहा है आपसे, तो क्यू का क्या रेशियो है, फोर, तो मल्टीप्लाई बाय फोर कर देंगे आप। तो इस तरीके से आपके पास में क्या आ जाएगा, क्यू का आपके पास में शेयर आ जाएगा। क्लियर है बच्चे? तो वर्क एंड वेजेस पे सिर्फ और सिर्फ तीन पॉइंट को लेके चलना है, बहुत बड़ा ये इशू नहीं बनाना है कि भाई क्या टाइप है ये, सिर्फ ये कि जितने लोग इन्वॉल्व है उनका वन डे वर्क, सेकंड उनका रेशो लीजिए, थर्ड उस रेशो में आप पैसे को बांट दीजिए। दो तरीके के क्वेश्चन देकर आप करें। अभी हमने ये जो फेस किया ये हमने पार्ट बी फेस किया टाइप 13 में। क्लियर है बच्चे, नोट कीजिए।